Chanakya IAS Academy में आप सभी का स्वागत है। हाल ही में भारत और चीन की सीमा पर फिर से विवाद हो गया है और इसी पर आज हम बात करेंगे। अरुणाचल प्रदेश के तवांग में भारत और चीन के सैनिकों के बीच झड़प के बाद अमेरिका सहित अन्य देशों के अरुणाचल प्रदेश के तवांग में भारत और चीनी सैनिकों के बीच झड़प के बाद विभिन्न देशों के बयान आ रहे हैं और भारत ने भी इस पे बयान दिया है। तो यहीं से इसकी शुरुआत करते हैं। भारत चीन सीमा के तवांग में हुए टकराव पर अमेरिकी विदेश मंत्रालय प्रवक्ता ने कहा है कि भारत अमेरिका का रणनीतिक साझेदार है। हम भारत के साथ दिल्ली और वॉशिंगटन में लगातार संपर्क बनाए हुए हैं। वहीं संयुक्त राष्ट्र महासचिव एंटोनियो गुटेरस ने भी कहा है कि अरुणाचल के तवांग सेक्टर में दोनों देशों के सैनिकों के बीच झड़प के बाद भारत चीन सीमा पर तनाव को कम करने का आह्वान उन्होंने किया है। इसी के साथ पेंटागन के प्रेस सचिव ने कहा कि अमेरिका ने देखा कि चीन एलएसी के क्षेत्र में सेना जुटा रहा है और सैन्य बुनियादी ढांचे का निर्माण कर रहा है। अमेरिकी तनाव की स्थिति को कम करने के लिए भारत के चल रहे प्रयासों का पूरा समर्थन करता है। भारत की तरफ से जो इस पे बयान आया है वो दिया है रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने। संसद में उन्होंने कहा कि भारतीय सेना के जवानों ने 9 दिसंबर को अरुणाचल के तवांग सेक्टर के यांगसे क्षेत्र में वास्तविक नियंत्रण रेखा यानी कि एलएसी का उल्लंघन करने से चीनी सेना को मुंहतोड़ जवाब दिया। तो अब हम देखेंगे कि ये पूरा विवाद क्या है, मुद्दा क्या है, पास्ट क्या है, प्रेजेंट क्या है और स्थितियां कैसी हैं। दोनों देशों के बीच जो तनाव हुआ है वो अरुणाचल प्रदेश के तवांग सेक्टर में यांगसे एरिया में हुआ है। भारतीय और चीनी सैनिकों के बीच आमने-सामने होने पर इन दोनों के बीच में वहां तनाव की स्थिति उत्पन्न हो गई। चीन के सैनिक भारतीय सेना की तीन यूनिटों के साथ भिड़ गए जो विभिन्न पैदल सेना रेजिमेंटों से संबंधित है। भारतीय सेना के जवानों ने एलएसी पर चीनी सैनिकों के नापाक मंसूबों को विफल कर दिया है और उनके प्रयासों को भी विफल कर दिया है। इस विवाद से पहले भारत का विवाद चीन से गलवान में हुआ था। तो हाँ, ये देखते हैं गलवान में क्या हुआ था। 15 जून 2020 को पूर्वी लद्दाख के गलवान में 15 जून 2020 को पूर्वी लद्दाख के गलवान में दोनों देशों के सैनिकों के बीच खूनी संघर्ष हुआ था। उस संघर्ष में भारत के 20 सैनिक मारे गए थे। भारत कहता रहा कि गलवान में चीन के सैनिक भी भारी मात्रा में यानी कि भारी संख्या में मारे गए हैं, लेकिन चीन ने सिर्फ चार सैनिकों की मौत की पुष्टि की थी। चीन ने भी बयान जारी किया, लेकिन उससे ये साफ नहीं हुआ कि उनके कितने सैनिकों की मौत हुई है कई महीने बाद फरवरी 2021 में चीन ने गलवान घाटी झड़प में मरने वाले अपने चार सैनिकों को मरणोपरांत मेडल देने की घोषणा की थी और इसी साल फरवरी में, यानी कि 2022 फरवरी में, ऑस्ट्रेलिया के एक न्यूज़पेपर द क्लैक्सन ने अपनी एक खोजी रिपोर्ट में ये दावा किया कि गलवान में चार चीनी सैनिक नहीं बल्कि कई गुना ज़्यादा, यानी कम से कम 38 पीएलए जवानों की मौत हुई थी। अगर भारत और चीन के रिश्तों की पृष्ठभूमि पर बात करें तो 1949 में चीन के नेता माओ ने कहा था कि हथेली और जो पांच उंगलियां हैं उन्हें हमें वापस लेना है। इसे चीन की फाइव फिंगर पॉलिसी कहा जाता है। हथेली का मतलब यहाँ तिब्बत से है, जबकि पांच उंगलियों का मतलब लद्दाख, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश, भूटान और नेपाल से है। इसके दो साल बाद 1951 में चीन ने तिब्बत पर हमला करके उसे अपने कब्जे में ले लिया था। 1962 की जंग से पहले भी 1959 से चीन ने भारत के साथ ऐसी छोटी-छोटी झड़पें करनी शुरू कर दी थी। इसके बाद 1962 में भारत पर पूरा युद्ध थोप दिया गया था। 10 जुलाई उन्नीस सौ बासठ को 350 चीनी सैनिकों ने चुशुल में एक भारतीय चौकी को घेर लिया था। लाउडस्पीकर पर दोनों ओर से बहस हुई तो सैनिक पीछे चले गए थे। अगले तीन महीनों तक ऐसी छुटपुट घटनाएं होती रही। 20 अक्टूबर को चीनी सेना ने पूरी सरहदी इलाके में भारी हमले शुरू कर दिए और यहीं से भारत चीन युद्ध की शुरुआत भी हुई थी। इसके बाद वो माओ की हथेली और पांच उंगलियों की पॉलिसी को तेजी से आगे लेकर जा रहे हैं। 2013 के बाद से लगातार 2-3 सालों से चीन ऐसी आक्रामक कार्रवाई कर रहा है, चाहे 2017 का डोकलाम विवाद हो, 2020 का गलवान हो या 2022 का अब का अरुणाचल प्रदेश विवाद हो। अब अगर भारत के साथ चीन के रिश्ते और भारत के इतर विश्व के साथ चीन के रिश्तों की बात करें तो चीन के लिए भारत एक सॉफ्ट टारगेट है। भारत चीन के लिए सॉफ्ट टारगेट इसलिए है कि चीन को तीन मोर्चों पर मिलिट्री एक्शन का सामना करना पड़ सकता है। पहला ताइवान है, दूसरा दक्षिणी चीन सागर है और तीसरा एलएसी पर भारत से है। इनमें पहले जो दो मोर्चे हैं उन पर चीन के किसी भी एक्शन पर उसे सीधे अमेरिका, जापान, ऑस्ट्रेलिया की साझा ताकतों से युद्ध करना पड़ सकता है। तो इस वजह से भारत जो है चीन का सॉफ्ट टारगेट भी है। बहुत सारे रीज़न है कि चीन के अंदर जो है बहुत सारे तरह के प्रोटेस्ट चल रहे हैं, उनसे ध्यान हटाने के लिए भी चीन की एक डिप्लोमेटिक साजिश ये हो सकती है। भारत के साथ चीन इसलिए भी इस तरह की विवाद कर लेता है क्योंकि एक तो अमेरिका का रुख हमेशा से बहुत नरम रहता है, दूसरा जो यूरोप है वो India से खफा रहता है। अभी यूक्रेन और रूस के युद्ध के बाद से रूस जो है बहुत न्यूट्रल सिचुएशन में है और पाकिस्तान हमेशा से चीन का दोस्त रहा है। इस वजह से चीन इस तरह के विवाद उत्पन्न करने में शुरुआत करता है।
अगर हम बात करें भारत और चीन की भौगोलिक स्थिति की, तो भारत के उत्तर पूर्व में चीन पड़ता है। दोनों देश चार हज़ार छप्पन किलोमीटर लंबी एलएसी को जो है साझा करते हैं, जिसके तीन हिस्से हैं मोटे माटी, पूर्वी सेक्टर, मध्य सेक्टर और पश्चिमी सेक्टर। पश्चिमी सेक्टर में सियाचिन ग्लेशियर है और उसके नीचे अक्साई चीन है, जिस पर चीन ने कब्जा किया हुआ है। फिर मध्य सेक्टर आता है जो हिमाचल प्रदेश से उत्तराखंड तक की बॉर्डर है। उसके बाद नेपाल आ जाता है, उसके साथ सिक्किम की सीमा लगती है जो पूर्वी सेक्टर में आता है और बिल्कुल पूर्व में अरुणाचल प्रदेश की सीमा आती है। पूर्वी एलएसी में अब तक तवांग को लेकर जितने भी बवाल हुए हैं, साल 2017 में चीन की सेना पहले डोकलाम में घुस आई थी। भारत चीन 80 दिनों तक यहाँ आमने सामने रहे। तवांग में भी 9 दिसंबर को भारत और चीन के सैनिकों में हाथापाई हुई है। अरुणाचल प्रदेश को लेकर जो चीन का आउटलुक है वो ये है कि चीन पूरे अरुणाचल प्रदेश को अपना हिस्सा बताकर उस पर अपना दावा करता रहा है। इसके साथ ही आज का हमारा ये टॉपिक यहीं पर कंप्लीट होता है। हम कल फिर मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ। आप हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you so much. Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.